हेलो फ्रेंड्स माइनम इस फिजे यह हमारा सिक्स ट्रिटोरियल है एसक्वेल का जिसमें आपको बताऊंगा कि आप कैसे मल्टिपल्स कॉलम्स को एक्सिस कर सकते हैं तो देखिए आपको लिखना आपका सेलेक्ट आइडी जो हमारा सबसे पहला कॉलम है दूसरा कॉलम नेम कॉमा लगा के सब्रेट करेंगे और फिर लिखेंगे फ्रॉम कस्टमर्स इस तरीके साब क्या कर सकते हैं आइडी और नेम हमारे जी दो कॉलम से उनको एक्सिस कर सकते हैं देखे गो पर क्लिक करेंगे तो देखे इस तरह के से id और name हमारे दो columns एक साथ हमारे output में आ गए अगर हम multiple columns को एक साथ access करना चाते हैं तो आपको यहाँ पर column लगा के कॉमा लगाके चेंज करना होगा देखे एक और कॉमा लगाके zip लिखते हैं तो zip पी जो हमारा column है वो भी हमारा access हो जाएगा गो पर क्लिक करेंगे तो देखे आईडी नेम और जिप इस तरह के से हमारा output में शोग हो गया अब देखे अगर आप सारे columns को एक साथ करना चाहते हैं तो आपको ज़रूरी नहीं है कि आप हरी columns को इस तरह से लिखे एड्रस फिर city जो भी जितने भी columns है वह आपको लिखने के ऐसे जरूबत नहीं पड़ेगी आप क्या यूज़ कर सकते है आप यूज़ कर सकते है एस्ट्रिक का एस्ट्रिक से क्या होगा जितने भी आपके columns प्रजेंट होंगे customer table में वह सारे के इशारे show हो जाएंगे देखिए go करते हैं देखिए जितने columns थे वह हमारे इस तरीके से show हो गए से एस्ट्रिक की हेल्प से थैंक यू फर वाचिं दिस वीडियो प्ली सब्सक्राइब मैं चैनल में जाएउट